कैसे हैं दोस्तों, नमस्कार। मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है sugar cane farming channel. जिन भाइयों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो रेड वाला नीचे लिखे हुए सब्सक्राइब बटन को दबा दें और फिर घंटी वाले आइकॉन को भी दबाएं, जिससे पहुंचे सबसे लेटेस्ट वीडियो आपके पास। ये जो मैं आपको वीडियो में टिप्स दिखाने जा रहा हूँ, आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, लास्ट तक वीडियो देखिएगा, शुरू से लेके एंड तक। ये जो चने पे सुंडी लग जाती है और उसको खाने लगती है और पौधे को खा के नष्ट कर देती है, पौधे की बढ़वार हो नहीं पाती है पूरे तरीके से। तो ये मैं एक ट्रिक देने जा रहा हूँ आपको, पूरा वीडियो देख लीजिएगा। कोराजिन आप डालिएगा, कोराजिन आपको डालना है पर लीटर पर एमएल डाल के अच्छे तरीके से इसको फिर मिश्रण कर लेना है। ऐसे इसको मिक्स कर लें अच्छी तरीके से। जब खूब हिलाते रहें इसको। ये मिक्स हो गई हमारी दवा। आप देख रहे होंगे कि ये क्या चीज़ है, ये भी मैं बताऊंगा आपको, पूरा पूरा वीडियो देखिएगा। ये राख है, ये जो आम घरों में मिल जाती है। तो इस राख को क्या करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा, आप लोग पूरा वीडियो देखते जाइएगा भाइयों। अब ये हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। जब हम चने की इसके ऊपर हम स्प्रे करेंगे तो इस प्रकार से इसको स्प्रे करने का भी मैंने ये जो है मार्केट में उपलब्ध है, सब्जियों में डालने के लिए बहुत ही बेटर चीज़ है ये। इस प्रकार से हम इसको एक बार और दो बार डिब्बे से हिलाएंगे। अब हमारी ये दवा मिक्स हो चुकी है। रामबाण दवा है ये, चने की जो सूंडी लगती है उस पर डालने के लिए। अब इसको हम इस प्रकार डाल देंगे। मैं आपको सूंडी भी दिखाऊंगा अभी कौन सी लगी है। ये देखिए, ये सूंडी है जो इस पौधे में लगी हुई है, ये देख सकते हैं आप। इसकी रोकथाम के लिए बहुत ही ये रामबाण दवा है। इस प्रकार से सारे पौधों में लग चुकी, देखिए ये इस प्रकार से होती है, कुछ बड़े साइज में कुछ छोटे साइज में सूंडी है, ये आप देख सकते हैं। ये चने की फसल है। अब देखिए इस प्रकार से स्प्रे कर देना है। देखिए आप देख रहे हैं ना वीडियो में, देखिए इस प्रकार से लाइनों में बोया गया चना है, स्प्रे करते हुए चले जाना है इस प्रकार, आप देख सकते हैं।
देखिए, मैं पास से दिखा रहा हूँ आपको, पौधे पे ऐसे स्प्रे कर देना है, यूँ ऐसे स्प्रे करते चले जाना है। ये देख सकते हैं राजमा की फसल है, राजमा पे भी स्प्रे कर देना है इसी प्रकार से। अब आ गई इसकी बारी। अब इसके बारे में बताऊंगा। ये राख है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। फिर इस प्रकार से पौधों पे डाल देना है। देखिए ऐसे बिखेर देना है, ऐसे आप बिखेर देंगे, देख सकते हैं, बस इतना इतना बिखेरना है। ये सुबह और शाम के टाइम करना है, धूप में नहीं करना है। ये देख सकते हैं, बस इस प्रकार से इतना इतना ही बिखेरना है, सिर्फ पौधों पे ही पड़े, देख सकते हैं। ये एक बहुत ही रामबाण दवा है। इसके क्या हैं, कई फ़ायदे हैं। जो हमारा पाला गिरता है ठंडी में, पौधे के ऊपर कोई प्रकोप नहीं होगा जब हम राख डाल देते हैं। ये एक रामबाण दवा है जो घरों में उपलब्ध हो जाती है। आप जैसे राजमा पर डाल सकते हैं, इस प्रकार से देख सकते हैं, ऐसे बिखेर सकते हैं। ये जो काम करना है सुबह और शाम के टाइम करना है आपको, इस तरह से बिखेर सकते हैं। जो ये राख है ये किसी भी फसल पे आप डाल सकते हैं, इसका बेनिफिट मिलेगा और इस पर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। घरों में उपलब्ध हो जाती है फ्री में, और सभी सब्जियों पे डालेंगे, पाला नहीं पड़ेगा। रामबाण दवा है, मैं फिर से बताऊंगा आपको। चलो भाइयों, मैंने आपको चना चने के फसल के बारे में बताया और आप लोग ये यूज कीजिएगा, बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा। मैं कई सालों से यूज करता चला आ रहा हूँ और सुंडी का प्रकोप जो होता है वो नष्ट हो जाती है बिल्कुल, सुंडी दोबारा कभी नहीं होगी। फल बहुत अच्छा आएगा आपका, ग्रोथ करेगा पेड़। और दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जिन भाइयों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं। एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी लेते रहें लेटेस्ट वीडियो। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।